हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है और चैप्टर 3 है ये, और इस चैप्टर का नाम है चेतक। यह एक कविता दिया हुआ है। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था। वह बहुत ही निडर, साहसी और फुर्तीला था। तो उसी के विषय में यह एक कविता दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। रन बीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। इस कविता के रचयिता हैं श्याम नारायण पांडे। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक की वीरता का वर्णन करते हुए कहते हैं, युद्ध के मैदान में लंबी लंबी छलांग लगाकर वह अद्भुत बन गया था। वह हवा से भी तेज दौड़कर शत्रुओं के छक्के छुड़ा रहा था। गिरता ना कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था, वह दौड़ रहा अरी मस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। कवि आगे कहते हैं, महाराणा प्रताप को कोड़ा से चेतक को कभी मारने की आवश्यकता नहीं पड़ता था, क्योंकि अपने स्वामी के संकेत के पूर्व ही वह उसी दिशा में गतिमान हो जाता था। वह शत्रुओं के सिर पर वार करते हुए दौड़ लगाता था। लगता था जैसे वह आसमान पर दौड़ लगाने वाला घोड़ा था। जो तनिक हवा से बाग हिली लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था। यहाँ पर कवि बता रहे हैं, जरा भी लगाम हिलने का आभास होता चेतक अपने सवार को अर्थात महाराणा प्रताप को तेज गति से हवा की भांति चल पड़ता था। उसके स्वामी की पलक इधर से उधर हुई नहीं कि चेतक उससे पहले ही मुड़ जाता था। चेतक अपने स्वामी की मन की स्थिति को जान गया था। आगे यहाँ पे दिया हुआ है, कौशल दिखलाया चालों में, उड़ गया भयानक भालों में, निर्भीक गया वह ढालों में, सरपट दौड़ा करवालों में। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं, चेतक बहुत ही शक्तिशाली और निडर था। वह रणभूमि के किसी भी क्षेत्र में जाने से डरता नहीं था। वह रणभूमि में इतना कुशल था कि भाले चले या तलवार चले, वह घुसकर शत्रुओं को रोनते हुए फुर्ती से आगे निकल जाता था। आगे यहाँ पे दिया हुआ है, है यहीं रहा अब यहाँ नहीं, वह वहीं रहा है वहाँ नहीं, थी जगह ना कोई जहाँ नहीं, किस अरी मस्तक पर कहाँ नहीं। कवि आगे कहते हैं, चेतक इतना फुर्तीला था कि अभी वह यहाँ है, फिर तुरंत ही यहाँ से गायब हो जाता। अभी वह वहाँ होता और देखते ही देखते फिर वहाँ नहीं होता। रणभूमि का ऐसा कोई जगह ना होता जहाँ चेतक नहीं पहुँचता। ऐसा कोई शत्रु नहीं होता जिसके सिर पर वह वार नहीं करता। इस पिक्चर में यहाँ पे दिखाया गया है चेतक इतना फुर्तीला था कि हाथियों को भी पछाड़ दिया करता था। इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है, बढ़ते नद सा वह लहर गया, वह गया गया फिर ठहर गया, विकराल वज्रमय बादल सा अरी की सेना पर घर गया।
इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि जिस प्रकार नदी अपने तीव्र वेग में सब कुछ बहा कर ले जाती है, वैसे ही चेतक जिधर जाता दुश्मनों का सफाया हो जाता। कभी विकराल बिजली बनकर शत्रुओं पर टूट पड़ता। इस प्रकार वह शत्रुओं का नाश करता था। अंतिम यहाँ चार लाइन दिया हुआ है, भाला गिर गया गिरा निसंग, हाय टापों से खन गया अंग, बैरी समाज रह गया दंग, घोड़े का ऐसा देख रंग। अंतिम इन चार लाइनों में बतलाया गया है, जब चेतक का तीव्र गति से दुश्मनों पर आक्रमण होता था, उसके भाले तरकस गिर पड़ते थे। चेतक अपने पैरों से उसे घायल कर देता था। शत्रु दल घोड़े की ऐसी वीरता, निडरता, फुर्ती को देखकर हैरान रह जाता था। इस कविता से पता चलता है कि जानवर भी अपने मालिक के प्रति कितने वफादार होते हैं। जब चेतक युद्ध भूमि में बुरी तरह घायल हो गया था, उस समय भी वह अपने स्वामी को युद्ध भूमि से सफलतापूर्वक बाहर ले आया था। यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे वन नंबर पे शब्दार्थ दिया हुआ है, जिसमें हिंदी का शब्दार्थ हिंदी में दिया हुआ है और इंग्लिश में भी दिया हुआ है। कम से कम एक बार पढ़कर जरूर याद कर लें इसको। और क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे उत्तर दीजिए, तो इस कविता का मुख्य क्वेश्चन है ये। और थ्री नंबर में भाव स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। इसके आगे यहाँ पे फाइव नंबर में भाषा अध्ययन व्याकरण से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है और व्याकरण के बारे में कुछ बतलाया भी गया है यहाँ पे, तो इसको जरूर कम से कम एक बार पढ़ लें आप लोग। और तीन नंबर में दो पर्यायवाची शब्द लिखने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पे जितने भी मुख्य क्वेश्चन हैं, आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर दे देता हूँ। यह है चैप्टर थ्री का क्वेश्चन आंसर। चेतक कौन था? चेतक महाराणा प्रताप का घोड़ा था। चेतक को निराला क्यों कहा गया है? चेतक बहुत बुद्धिमान, फुर्तीला और शक्तिशाली घोड़ा था। वह बड़ी फुर्ती से शत्रुओं का नाश कर देता था, इसलिए उसे निराला कहा गया है। राणा प्रताप का कोड़ा चेतक तन पर क्यों नहीं गिरता था? चेतक राणा प्रताप की सोच के पूर्व ही गतिमान हो जाता था, इसलिए राणा प्रताप का कोड़ा उसके तन पर नहीं गिरता था। चेतक अपने स्वामी के संकेतों पर किस प्रकार कौशल दिखलाता था? चेतक अपने स्वामी के संकेतों के पूर्व ही तीव्र गति से उसी दिशा में मुड़ जाता था। कविता की किन पंक्तियों में चेतक की निडरता का वर्णन है? विकराल वज्रमय बादल सा अरी की सेना पर घर गया, इन पंक्तियों में चेतक की निडरता का वर्णन है। चेतक को नद सा क्यों कहा गया है? चेतक बढ़ती नदी की तरह तीव्रता से शत्रुओं पर आक्रमण कर उसका सफाया कर देता था, इसलिए उसे नद सा कहा गया है। इस कविता के रचयिता कौन है? इस कविता के रचयिता श्याम नारायण पांडे जी हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, भाव स्पष्ट करो। वह दौड़ रहा, यहाँ पे शॉर्ट में ये लाइन लिख दिया गया है, इसका भावार्थ यहाँ पे दिया गया है। भावार्थ, चेतक रणभूमि में शत्रुओं के सिर पर हमला करता था, जैसे वह आसमान पर दौड़ लगाने वाला घोड़ा था। कौशल दिखलाया, यहाँ पे शॉर्ट में ये लाइन दिया गया है। भावार्थ, चेतक तीव्रता से दौड़ने में इतना कुशल था कि शत्रुओं के भाले तलवारों के बीच घुसकर शत्रुओं को रौंदते हुए आगे निकल जाता था।
विकराल वज्रमय, यहाँ पे ये लाइन शॉर्ट में दिया गया है, जिसका भावार्थ है जिस प्रकार बादलों के बीच से विकराल बिजली गिरती है उसी प्रकार चेतक अचानक से शत्रुओं पर टूट पड़ता था। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाषा अध्ययन, जो कि ग्रामर का क्वेश्चन दिया गया है। तीन नंबर में दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो। घोड़ा, अश्व, घोटक, नदी, नद, सरिता, तलवार, कटार, करवाल, शत्रु, दुश्मन, अरि। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को हम लोग पढ़ने के लिए अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग अगले वीडियो में चलते हैं।